इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे Option Chain का यूज़ करके आप मार्केट की डायरेक्शन को पकड़ सकते हो। इस वीडियो में मेरा जो लक्ष्य होगा वो ये है कि आपको Option Chain बहुत ही आसानी से और इंट्यूटिवली समझाऊं, क्योंकि अगर आप सेंसिबल जैसी वेबसाइट पे जाते हो और Option Chain को देखते हो तो ये टेबुलर फॉर्मेट में नंबर आ जाते हैं और बड़ा ही मुश्किल लगने लगता है। लेकिन मेरी बात मानो, ये बहुत ही आसान है और वीडियो के अंत तक आप भी यही बात करोगे। लेकिन जैसे ही Option Chain में आपको इस टाइप से डाटा देखने मिलेगा तो यार मज़ा नहीं आ रहा है। अगर यही ग्राफिकल फॉर्मेट में होता तो मज़ा आ जाता, लेकिन प्रॉब्लम क्या जानते हो, सेंसिबल में ग्राफिकल फॉर्मेट में मिलता तो है लेकिन पेड है और पे वाले काम हम लोग करते नहीं हैं। तो मैं आपको दूसरी वेबसाइट बताता हूँ, ये है trading टिक। यहाँ पे जाना, ऑप्शन पे जाना, सेकंड ऑप्शन है ओ आई एनालिसिस, पहला ऑप्शन है, क्लिक कर देना, आपको इस टाइप से ग्राफिकल फॉर्मेट में यही डाटा देखने को मिल जाएगा। अब बताओ कितना मज़ा आ रहा है, एकदम सिंपल है, ग्राफिकल फॉर्मेट में है, इसको पढ़ना काफ़ी आसान है। इसीलिए मैं क्या करता हूँ, लाइव मार्केट में यहाँ से एनालिसिस करता हूँ और जो छोटी-छोटी डिटेल होती है ना वो फिर यहाँ पे सेंसिबल पे जाके देखता हूँ। अब मैं आपको समझाता हूँ Option Chain है क्या। मान लो आईपीएल का मैच चल रहा है दो टीमों के बीच, केकेआर वर्सेस सीएसके। आपके दो दोस्त उस पर पैसा लगा रहे हैं। आपका एक दोस्त है अमन, कहता है मैं केकेआर पे सौ रुपये लगा रहा हूँ। आपका दूसरा दोस्त है किशन, वो कहता है मैं केके मैं सीएसके पे सौ रुपये लगा रहा हूँ। और आप तेज हो, आप कहते हो मैं ब्रोकर हूँ, मैं तुम दोनों का सेटलमेंट कराऊंगा। तो आप क्या करोगे, एक कॉपी पे लिखोगे ना, अमन ने केकेआर पे सौ रुपये लगाया, किशन ने सीएसके पे सौ रुपये लगाया, लिखोगे ना। अब इस तरह से आपका धंधा बड़ा हो गया, आप स्मार्ट थे, आपका पूरा हॉस्टल ही पैसा लगाने लगा। तो आप क्या करोगे, उस कॉपी पे सबका नाम लिखोगे, किस टीम पे उसने पैसा लगाया और कितना पैसा लगाया। ये रिकॉर्ड बनाओगे ना, तभी तो आपका बिजनेस बूम करेगा। अब stock market में भी सेम होता है। stock market में भी एक बुक लिखी जाती है, उस बुक में लिखते हैं कहाँ पे किसने कितना रुपए लगाया। किसने तो नहीं लिखते हैं, मार्केट एनोनिमस है, लेकिन ये लिखते हैं कि कहाँ पे कितना रुपए लगाया और किस दिशा में लगाया, जिसको मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ। और वो बुक क्या है, Option Chain. आपके सामने यही वो बुक है। ये कुछ नहीं बता रही है, ये आपको बता रही है कहाँ पे स्ट्राइक बताता है, कहाँ पे कितना बताता है। यहाँ पे ओ आई, ये ओ आई लिखा हुआ है ना, ओ आई बताता है कितना और किस डायरेक्शन में बताता है, ऊपर वाला पुट या कॉल। बस ये पूरी बुक आपको मार्केट की दिशा बता देती है, अगर आपको इसको सही से पढ़ना आता हो तो। और यही कमाल है Option Chain का। अब मैं आपको इसको थोड़ा और डिटेल में समझाता हूँ। इसका क्या नाम है, Option Chain. नाम में क्या है, ऑप्शन। ऑप्शन कितने टाइप के होते हैं, दो। क्या क्या नाम होता है, कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन। एकदम बेसिक।
अगर आपको इसमें से कुछ ना भी पता हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा सा गूगल सर्च कर लेना और उससे ज़्यादा कमेंट में क्वेश्चन पूछना, सारे क्वेश्चन के आंसर दे दूंगा, आप क्लियर हो जाएगा माइंड। और अगर मुझे लगेगा कि इस पे और वीडियो बनाना चाहिए तो बना दूंगा। ऑप्शन कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के, एक कॉल ऑप्शन, एक पुट ऑप्शन। कॉल ऑप्शन का मतलब होता है मार्केट ऊपर जाएगा तो आप कमाओगे, पुट ऑप्शन का मतलब होता है मार्केट नीचे जाएगा तो आप कमाओगे। करेक्ट, दोनों दिशा हमने कवर कर ली। अब ये बताओ कि कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन आप खरीद रहे हो तो कोई बेच रहा होगा ना, तभी तो खरीदोगे जब कोई बेचेगा। तो जो कॉल ऑप्शन आप खरीद रहे हो कि मार्केट ऊपर जाएगा तब आप कमाओगे, उसके सामने कोई बेच रहा होगा ना, ये बेचने वाला होता है ऑप्शन सेलर। तो आपने कॉल खरीदा तो ये कॉल सेलर है, और सेलर कब कमाएगा? जब आप नहीं कमाओगे। आप कब नहीं कमाओगे? आपने कॉल लिया, आप कमाओगे जब मार्केट ऊपर जाएगा, तो ये कमाएगा जब मार्केट नीचे जाएगा, जस्ट आपके अपोजिट। एकदम क्लियर। नहीं क्लियर है तो इसको रिपीट कर लेना, और तब भी नहीं क्लियर है तो कमेंट कर देना, लेकिन छोड़ना नहीं इस बात को, इस बात को समझ के ही आगे बढ़ना। यहाँ तक क्लियर है, अब मैं आगे बढ़ता हूँ। अब देखो कि यहाँ पे आपको दो डायरेक्शन दिख रहे हैं, एक कॉल एक पुट। ये डाटा जो होता है वो राइटर्स का होता है, बायर्स का नहीं होता। ये राइटर के हिसाब से बनाए जाते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या होता है, कहाँ पे पैसा लग रहा है, वो आपका आंसर देती है ये मिडिल वाली स्ट्राइक। ये बताती है कि कहाँ पे पैसा लग रहा है। जैसे अभी 15,300 मार्केट चल रहा है ना, तो वहाँ पे कितना रुपए लगा, उसके ऊपर 15,500 पे कितना रुपए लगा, नीचे साइड 14,500 पे कितना लगा। ये पूरी रेंज में आपको बता देती है कहाँ पे पैसा लग रहा है। अब कहाँ पे लग रहा है ये तो इम्पोर्टेंट है, लेकिन ये भी तो इम्पोर्टेंट है कि कहाँ पे कितना रुपए लग रहा है। अब मान लो कि कोई 15,500 पे बहुत ज़्यादा रुपए डाल रहा है तो उसकी वैल्यू बढ़ जाती है ना यार, पैसों की बात है, पैसा बोलता है। तो आपको ये तो देखना है कहाँ पे लग रहा है, ये देखना है कि कितना लग रहा है। कितना कौन बताएगा, OI। आप यहाँ पे देख सकते हो OI लाख में है, इसका मतलब है कैसे पढ़ोगे, 15,300 पे कॉल किस डायरेक्शन में लग रहा है। कॉल ये सारे राइटर हैं, यानी ये वो बंदे हैं जिनको लगता है कि मार्केट नीचे जाएगा तब हम कमाएंगे, ठीक है। अब आप सोचो कैसे पूरी रीड करनी है। 15,300 पे कॉल राइटर्स ने 30 लाख कॉन्ट्रैक्ट लिखे हैं, 30 लाख, यानी वो 30 लाख लोग हैं जिनको लगता है मार्केट 15,300 से नीचे रहेगा 23 जून तक। बड़ा डाटा। अब आप खोजो कि सबसे बड़ी पोजीशन कहाँ पे है। सबसे बड़ी पोजीशन हमें 15,500 के आसपास दिख रही है यहाँ पे, जहाँ पे 70 लाख कॉन्ट्रैक्ट हैं। तो 70 लाख वो लोग हैं जिनको लगता है कि मार्केट 15,500 के नीचे रहेगा अगले हफ्ते तक।
ये तो हमने नीचे रहने की बात की, अब ऊपर रहने की बात पकड़ लेते हैं ताकि हमें पूरी रेंज मिल जाए। वो कहाँ से पता चलेगी? पुट से, क्योंकि ये पुट राइटर है। पुट नीचे जाएगा तो आप कमाओगे, लेकिन ये सेलर है, ये पुट सेलर है, ये तब कमाएगा जब मार्केट ऊपर जाएगा। तो आप इधर देखो, सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग कॉन्ट्रैक्ट कहाँ पे हुई है? पंद्रह हज़ार पे। पंद्रह हज़ार पे सिक्सटी टू लाख हैं, यानी बासठ लाख लोगों को लगता है कि मार्केट पंद्रह हज़ार से ऊपर रहेगा अगले हफ्ते तक। अब आप बस एक सिंपल सा गेस कर लो कि अगर सत्तर लाख लोगों को लगता है पंद्रह हज़ार पाँच सौ से नीचे रहेगा और लगभग साठ लाख लोगों को लगता है कि पंद्रह हज़ार से ऊपर रहेगा, तो आपको एक अंदेशा हो गया ना अगले हफ्ते तक कि मार्केट इस रेंज के बीच में रहना चाहिए। हुआ कि नहीं हुआ? यही चीज़ है, यही तो फ़ायदा है Option Chain पढ़ने का। अब क्या है, आपको बेसिक पता चल गया। अब जैसे जैसे आप इसका डाटा रीड करोगे और रियल मार्केट में यूज़ करोगे ना, तो आपको इसकी स्किल डेवलप हो जाएगी और फिर आपको पता चलने लगेगा कि कब ये फॉलो होगी और कब शायद ये ब्रेक हो जाएगी। क्योंकि एक्सपायरी वाले दिन जो आप वोलेटिलिटी देखते हो ना, उसमें कई बार क्या होता है कि ये मान लो सत्तर लाख लोगों को लगता है पंद्रह हज़ार पाँच सौ से नीचे रहेगा, ये ब्रेक हो जाती है। तो क्या होगा जी, ये ब्रेक हो जाएगा तो ये सब घबरा जाएंगे। ये घबरा जाते हैं तो बहुत तेज़ी से कॉन्ट्रैक्ट छोड़ के भागने लगते हैं। जब भागने लगते हैं तो क्या होता है, मार्केट और भाग जाती है। ये चीज़ें आप एक्सपीरियंस से सीखोगे, लेकिन आज आप इस वीडियो से बेसिक क्लियर करके जाना आपका सबसे ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है पूरे मार्केट में ये चीज़। और trading में तो आपकी नेक्स्ट लेवल आ जाएगी अगर आप समझ गए हो, और नहीं समझे हो तो यार इतना कमेंट करना कि आप समझ जाओ बस। आपका अंदेश, आपका लक्ष्य क्या है इस वीडियो में कि आपको आज ये समझ के माननी है। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि आप कमेंट करो और मेरा फ़र्ज़ बनता है कि आपको रिप्लाई देना। सही से सवाल पूछो, डेफिनेटली रिप्लाई दूंगा। उसके अलावा अगर आपको लगता है कि यार और थोड़ा डिटेल वीडियो बनाओ और कॉल पुट पे वीडियो बनाओ, तो उसका सजेशन भी डालो कमेंट पे, एकदम जैसा आप बोलोगे वैसा होगा, ठीक है। अगर आपने ये वीडियो अभी तक देखा है तो I am really thankful. And आज यार फील नहीं आ रही थी, आज थोड़ी तबीयत ख़राब थी, लेकिन यार आपके बिना मज़ा भी नहीं आता है। आप लोग से कमेंट में इंटरेक्ट करके सच में बहुत मज़ा आता है, और पिछले कुछ दिनों से तो काफ़ी अच्छा इंटरेक्शन हो रहा है, तो आई फील गुड। तो thank you for thank you so much for your support, दिल से।